हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं विजय पूनिया, आप देख रहे हैं Vijay Education & News। तो देखिएगा, Rajasthan के अंदर द्विवर्षीय पशुपालन डिप्लोमा पाठ्यक्रम 2021-22 हेतु प्रवेश सूचना जारी कर दी है। मतलब इस विस्तृत नोटिफिकेशन का सभी बच्चों को इंतजार था कि इस बार क्या बदलाव किया गया है, क्या कॉलेज बढ़ी है या घटी है, क्या फीस बढ़ाई है या घटाई है, ठीक है, और कौन-कौन से बदलाव किए हैं, इन सभी के बारे में विस्तृत सूचना मैं आपको दे रहा हूं। तो बिल्कुल जिनको पशु कंपाउंडर डिप्लोमा करना है वो बच्चे इस वीडियो को ज़रूर देखें, अंत तक देखें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो देखिएगा, सबसे पहली बात तो यह है कि शैक्षणिक योग्यता में कोई बदलाव हुआ है क्या। तो देख लो मेरे दोस्तों, शैक्षणिक योग्यता में कोई बदलाव नहीं हुआ है। पिछली बार भी 12वीं पास बच्चे जो कि बायोलॉजी से या कृषि विज्ञान से थे उनको शामिल किया गया था, और इस बार भी LSA जो कोर्स है, जो AHDP जिसे हम कहते हैं, इसके अंदर इस बार भी ट्वेल्थ पास कैंडिडेट जो कि बायोलॉजी या एग्रीकल्चर से है उनको शामिल किया गया है। लेकिन अगर कोई बोर्ड मान्यता प्राप्त नहीं है तो उस बोर्ड को यहाँ मान्य नहीं किया जाएगा। फिर आयु की बात करें तो इस बार भी आयु की वही प्रक्रिया है जो पिछली बार थी, 17 वर्ष से 28 वर्ष। और 17 साल कब पूरे होने चाहिए? 31 दिसंबर 2021 तक। अगर आप 17 साल के हैं तो ही फॉर्म भरें, अन्यथा नहीं भरें। अगर मान लो कोई स्टूडेंट है और उसकी 17 साल उम्र हो रही है 5 जनवरी में, अगर किसी की 5 जनवरी को 17 साल उम्र पूरी हो रही है तो क्या वो फॉर्म भर पाएगा? नहीं। अगर किसी की 5 जनवरी 2022 को 17 साल हो रही है तो वो फॉर्म नहीं भर पाएगा। अगर किसी की 1 जनवरी को भी वो 17 साल का हो रहा है तो भी फॉर्म नहीं भर पाएगा। आपकी 17 साल उम्र 31 जनवरी तक होनी, 31 दिसंबर 2021 तक होनी चाहिए, ठीक है। और अधिकतम उम्र कितनी है? 28 वर्ष। लेकिन मेरे दोस्तों, अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग को, अ, जो है कि पुरुष अभ्यर्थी जो हैं, और इसके अलावा सामान्य वर्ग की जो महिल-, महिला अभ्यर्थी है उनको 5 वर्ष की छूट दी गई है। इसके अलावा अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग की जो महिला है उनको 10 वर्ष की छूट दी हुई है उम्र में, अधिकतम आयु में, ठीक है। इसके बाद में संस्थान की बात करें तो जितने भी कॉलेज है मेरे दोस्तों, जितने मतलब कितने, तो यहाँ 81 इंस्टीट्यूट है मेरे दोस्तों, जिनमें से, जिनमें से 5 गवर्नमेंट की कॉलेज है। जो ये गवर्नमेंट की कॉलेज है मेरे दोस्तों, इन गवर्नमेंट कॉलेजों में बीकानेर वाली कॉलेज को छोड़ दो तो बाकी सभी कॉलेजों में फीस नहीं लगती, यानी बिल्कुल निःशुल्क आपका LSA course होता है, ठीक है।
लेकिन प्राइवेट कॉलेज में फीस चालीस हज़ार रुपये पर ईयर लगती है, कुछ में पचास भी लगती है, ठीक है। अब प्राइवेट कॉलेज वाले क्या डायरेक्ट एडमिशन भी ले सकते हैं क्या? हाँ, हर एक प्राइवेट कॉलेज के पास पंद्रह परसेंटेज कोटा होता है, यानी वो सौ में से पंद्रह सीटें खुद भर सकते हैं। लेकिन सौ में से पिचासी प्राइवेट कॉलेज की सीट इसी फॉर्म को भरने के बाद बारहवीं के परसेंटेज के आधार पर मेरिट बनेगी और उसी मेरिट से मेरे दोस्तों फॉर्म भरे जाएंगे। अब इसके बाद में बात करते हैं आरक्षण की। तो आरक्षण जो भी गवर्नमेंट का सिस्टम है उसके अनुसार दे है। अध्ययन का माध्यम क्या होगा, यानी पढ़ाई किस मीडियम में होगी। तो मेरे दोस्तों एक कॉलेज है बीकानेर वाला जो कॉलेज है, इसमें पढ़ाई पूरी इंग्लिश में होगी। बाकी जितने भी कॉलेज है उनमें हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम है। वो बच्चे पे निर्भर करेगा कि स्टूडेंट किस माध्यम में पेपर लिखना चाहता है, ठीक है। नॉर्मली बाकी जितने भी कॉलेज हैं उनमें हिंदी मीडियम में पढ़ाई होती है। इसके बाद में अपन बात करते हैं शिक्षण शुल्क। मैंने पहले ही बता दिया चालीस हज़ार रुपये सालाना, लेकिन जयपुर की कॉलेज, जोधपुर की, कोटा की और उदयपुर की, इन कॉलेजों के अंदर आपकी फीस नहीं लगती। देखो आप यहाँ स्पष्ट कहा गया है, जयपुर, देखो जयपुर, जोधपुर, कोटा और उदयपुर राजकीय पशुपालन संस्थानों में व्यावसायिक शुल्क नहीं लिया जाएगा। लेकिन एक बात बताना चाहता हूँ, जब मेरे दोस्तों मेरिट लिस्ट जारी होती है ना काउंसलिंग की, उस समय तो आपको डीडी बनानी पड़ेगी, चालान बनाना पड़ेगा, लेकिन वो चालान के जो रुपए हैं आपके खाते में वापस आ जाएंगे अगर आपको ये गवर्नमेंट कॉलेज मिले तो, ठीक है। अब अपन बात करते हैं मेरे दोस्तों चयन प्रक्रिया क्या है। तो चयन प्रक्रिया मैंने आपको बता ही दिया, आपके ट्वेल्थ के परसेंटेज के आधार पर ही आपको कॉलेज मिलेगी। अगर परसेंटेज अच्छे हुए गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगी, परसेंटेज कम हुए प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगी, ठीक है। अब आवेदन शुल्क कितना है, इसको लेकर के तो बहुत से बच्चों की डिमांड थी कि सर बताओ इस बार फॉर्म की फ़ीस कितनी लगेगी। तो इसकी फॉर्म की फ़ीस बहुत ज़्यादा लगती है, पंद्रह सौ रुपये फॉर्म की फ़ीस लगेगी। ये फीस वापस नहीं मिलने वाली है, आपका नंबर आए चाहे नहीं आए, ये पंद्रह सौ रुपये तो आपको अभी जब आप फॉर्म भरोगे तब आपको देने पड़ेंगे। ये पंद्रह सौ प्लस सौ रुपये ई मित्र वाला लगभग ले लेगा, तो सोलह सौ रुपये का खर्चा आपका होना है, ठीक है। फिर भी आप अगर फॉर्म ऑनलाइन भरते हैं और ऑनलाइन फॉर्म भरते समय कोई दिक्कत आती है तो ये नंबर है मेरे दोस्तों eight five six zero double eight four zero eight seven. इसके ऊपर आप सुबह ग्यारह बजे से शाम को पाँच बजे तक कॉल कर सकते हैं। इसके बाद में आपका जो आवेदन पत्र है, यानी आप जब फॉर्म ऑनलाइन भरोगे तो ऑनलाइन फॉर्म राजूवास वेबसाइट है, उसके ऊपर इसका लिंक स्टार्ट हो चुका है। आप थोड़ी देर बाद में इस वेबसाइट को खोल करके इसके ऊपर जा करके ऑनलाइन फॉर्म भरना शुरू कर सकते हो ग्यारह बजे से, ठीक है। लेकिन मेरा ये मानना है कि एक दो दिन रुक करके फॉर्म भरा जाना चाहिए, ताकि तब तक वेबसाइट पूरी अपडेट हो जाएगी, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे आवेदन जब फॉर्म भरोगे तो उसका फॉर्म का आपको प्रिंट निकलवा करके, आवेदन पत्र का प्रिंट निकलवा करके उसके ऊपर आपको अपना साइन करना है। साथ ही साथ उसके साथ जो है आपके योग्यता के डॉक्यूमेंट लगाने हैं, मतलब दसवीं की मार्कशीट, बारहवीं की मार्कशीट, जाति प्रमाण पत्र, ये सारे डॉक्यूमेंट लगा करके और उसकी कॉपी जो भी है पूरे फॉर्म की और फॉर्म के साथ जितने भी ये डॉक्यूमेंट लगा करके आपको अपने घर में सुरक्षित रखने हैं। जैसे ही मेरे दोस्तों आपकी काउंसलिंग शुरू होगी और मान लो आपको कोई कॉलेज मिल गई, तो उस कॉलेज में आपको ये ऑनलाइन फॉर्म और इसके साथ ये डॉक्यूमेंट की फ़ोटोकॉपी कॉलेज में जमा करवानी पड़ेगी जब आप कॉलेज में रिपोर्टिंग के लिए जाओगे, ठीक है। अब मेरे दोस्तों ऑनलाइन फॉर्म भरने की लास्ट डेट क्या है? सत्रह जनवरी। तो आपको सत्रह जनवरी से पहले पहले ये फॉर्म भरना पड़ेगा। अब आवेदन की प्रक्रिया ये तो मैंने आपको बता दी है, ठीक है ना, कि आपको आवेदन आवेदन भरने से पहले ये पूरा प्रोसेस अच्छी तरह पढ़ना है, फिर आपको बढ़ना भरना है, ठीक है। अब क्या हम करेक्शन कर सकते हैं क्या अगर फॉर्म में कोई गलती हो जाती है? बिल्कुल, आप मेरे दोस्तों सत्रह जनवरी से पहले इस फॉर्म में कितनी भी बार करेक्शन कर सकते हैं। यहाँ लिखा हुआ है देखो, अंतिम दिनांक के बाद आवेदन पत्र में सुधार की गुंजाइश नहीं है, लेकिन अंतिम दिनांक तक आप सुधार कर सकते हैं, ठीक है। और आपको अंतिम दिनांक के बाद किसी भी प्रकार का मौका भी नहीं दिया जाएगा यहाँ पर, ठीक है। इसके अलावा इसने कहा है कि आप जब भी फ़ोटो लगाते हो फॉर्म के अंदर तो वो पासपोर्ट साइज फ़ोटो तो होना चाहिए, लेकिन टोपी लगा हुआ फ़ोटो नहीं होना चाहिए, धूप का चश्मा लगा हुआ फ़ोटो नहीं होना चाहिए, ठीक है। लेकिन नज़र का अगर आपका कोई चश्मा है तो वो फ़ोटो मान्य होगा, ठीक है। अब मेरे दोस्तों आप जब भी ऑनलाइन फॉर्म भरोगे तो वहाँ कॉलेज का ऑप्शन, कॉलेज को चूज़ करना है कि आपको कौन सी कॉलेज चाहिए। तो जब भी आप कॉलेज चूज़ करते हो, चाहे काउंसलिंग के टाइम चूज़ करते हो, तो जब भी कॉलेज भरो मेरे दोस्तों तो आपको कॉलेज आपके सामने एक कॉलेज की लिस्ट खुलेगी और उस लिस्ट में आपको वरीयता डालनी है कि आपको एक नंबर पे कौन सी कॉलेज चाहिए। तो मान लो आप, आपको बीकानेर वाली कॉलेज चाहिए सबसे पहले, उसके आगे एक लिखना है। मान लो उदयपुर की कॉलेज आपको दो नंबर पे रखनी है, जोधपुर की कॉलेज तीन पर। इसी तरह से मान लो आपके ज़िले में अलवर में कॉलेज है ठीक है, तो वो उसे रखना है पाँच नंबर पे, तो उसके आगे लिखना पड़ेगा पाँच। ऐसे आपको वरीयता डालनी है। तो कितने कॉलेजों के आगे वरीयता डालनी चाहिए? तो मेरा मानना है कम से कम बीस से लेकर के तीस कॉलेजों के आगे आप वरीयता ज़रूर डाल दें। सबसे पहले आपको वरीयता में क्या रखना है? सबसे पहले वरीयता में गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट करनी है, ठीक है। गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट करने के बाद आपको अपने तहसील की कॉलेज सेलेक्ट करनी है। तहसील की कॉलेज सेलेक्ट करने के बाद आपको अपने ज़िले की कॉलेज सेलेक्ट करनी है। ज़िले की कॉलेज सेलेक्ट करने के बाद आपको अपने संभाग की कॉलेज सेलेक्ट करनी है। याद रखना, आपका जो भी पड़ोसी ज़िला है उनकी कॉलेज सेलेक्ट करनी है, यानी संभाग की कॉलेज सेलेक्ट करनी है, ठीक है। सबसे अंत में मेरे दोस्तों, आप अपने संभाग से बाहर की भी कोई कॉलेज है, सिटी की, जैसे जयपुर की, ठीक है, तो वो प्राइवेट कॉलेज भी सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। और भी आपको कोई जानकारी चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है नीचे, आप उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Vijay Education & News. आप टेलीग्राम पर सीधा सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। उस पे मेरे दोस्तों इसके कट ऑफ के बारे में, इसकी क्या मेरिट रहेगी, कौन सा कॉलेज बढ़िया रहेगा, कौन सा कॉलेज आपको नहीं लेना चाहिए, पूरी डिटेल में उस टेलीग्राम चैनल पे समय-समय पर डालता रहूँगा। और आपको अगर इस कोर्स को करना है तो मेरे दोस्तों ये चैनल आपका अपना है और इस चैनल पे मैं हमेशा ये अपडेट देता रहूँगा। इसलिए ये अपडेट आपके लिए काफ़ी, मैं जितनी भी जानकारी देता हूँ तथ्यात्मक देता हूँ, इसलिए प्लीज़ आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और जो घंटी वाला आइकन है उसे ऑल पर सेलेक्ट करके ऑन कर लें, ठीक है। और वीडियो को लाइक करें, आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, हैप्पी न्यू ईयर।